Q4. Solve the following money problems. Q1. A piggy bank contains only 20 coins. If the total value of the money is Rs. 60, find the number of points in the piggy bank. So, 20 price of coin is Rs. 60, find the number of points. Let the 20 price coin equal to let X. We know that Rs. 60 equal to 60 into 100. जब हम 100 से multiply करेंगे तब ये पैसे में convert हो जाएगा. तो हम पैसे लिख सकते हैं. तो उसको multiply करेंगे तो 6,000 होगा. 6,000 पैसा. तो according to question, question के according क्या दिया है? जो ये 20 पैसा है. 20 पैसा के साथ जब हम coin को multiply करेंगे. coin को 20 पैसा के साथ multiply करेंगे. मतलब 20 into X equal to कितना होगा? ये भेलो होगा. 6,000. तो ऐसे लिखेंगे. अभी हम X का भेलो पाइन करेंगे. तो X equal to कितना होगा? 6,000 divided by 20 होगा. So 20 से जब हम इसको cancel करेंगे. 20 into 3 equal to 60 होगा. तो ये 2,0 हम पीछे लगा सकते है. तो X का भेलो हमें कितना मिलेगा? 300. मतलब ये जब 20 पैसा का coin कितना होगा? 300 होगा. 300 total 20 पैसा का coin हमें मिलेगा. तो answer हम लिख सकते है. 300. ये होगा उसका answer. Question 2. एए wallet contains Rs. 250 in 25 पैसा coins. How many such coins are there? तो इसमें हमें 20 पैसा का coin कितना wallet में है? उसको find करना परेगा. इसमें Rs. 250 दिया है. तो 250 को हमें पैसे में पहले convert करना परेगा. क्योंकि इसमें पैसे में है. तो इसलिए हम इसको पैसे में convert करेंगे. और इसकी साथ ये जो unknown total coin है. उसको हम X consider करके उसको divide करेंगे. तब इस का अंसर आजाएगा. लेट 25 पैसा coin 25 पैसे coins equal to X हम consider करेंगे. तो we know that हम क्या जानते हैं? we know that rupees 250. तो rupees 250 equal to 250 into 100. तो 100 से हमने क्यों multiply किया? क्योंकि ये 25 पैसे में है. तो हमने 100 से multiply किया तब ये 250 पैसे में convert हो जाएगा. तो हम इसे लिख सकते हैं पैसे. तो इन दोनों का total multiplication में होगा 250 and 0 and 0. ये होगा उसका answer. तो according to question में क्या आएगा? according to question में ये जो 25 पैसा है 25 पैसा है. उसके साथ जब हम ये x multiply करेंगे तो कितना आएगा? ये विलू आएगा. ये विलू आएगा 25,000. तो अभी हम x का विलू फाइन करेंगा. x का विलू ही होगा total 25 पैसा की coin. तो x equal तो कितना हैगा? 25,000 divided by 25. So 25 से इसको जब cancel करेंगे. 25 into 25 one time होगा. तो ये 3-0 हम इसके बाद एजे लगा रहेंगे. तो ये होगा उसका answer. x equal तो होगा 1000. मतलब हमें answer मिल गया 25 पैसा का जो coins कितना है? 1000 coins. ये होगा उसका answer. Q3. I have some 20 पैसा coins and an equal number of 10 पैसा coins. If the total amount is Rs. 300, how many coins of each denomination are there? Let the number of coins in each denomination equal to x. तो question के according हम क्या करेंगे? पहले हम लिखेंगे we know that हम क्या जानते है? We know that ये जो हमें value डिया है Rs. 300. So 300 equal to हम लिख सकते है 300 into 100. मतलब इसको हम पैसे में convert करेंगे. क्योंकि 20 पैसा और ये जो 10 पैसा ये दोनों पैसे में हैं. इसलिए हम इसको पैसे में convert करेंगे. तो equal to ये केसा बन गया? पैसा बन गया. तो इन दोनों को जब multiply करेंगे तो इसका value आएगा 30,000. तो रूपीज 300 equal to 30,000 पैसा बन सकता है. पैसा हो सकता है. हो सकता है मतलब क्यों होगा? तो according to question, question के according क्या दिया है? जब हम ये दोनों पैसा equal है. 20 पैसा और 10 पैसा equal है. इन दोनों पैसा को 20 पैसा plus 10 पैसा इन दोनों को add करेंगे. एद करने के बाद इसको x से जब multiply करेंगे. ये जो each denomination में जो भी भी होगा. इसको जब multiply करेंगे. तो इसका equal कितना होगा? 3000 होग equal to 30,000 होगा. तो ये है का इसका value. तो इसको हम ऐसे भी कर सकते है. 20 plus 10 bracket में x है. ब्रैकेत के बाहर. तो x के साथ 20 को multiply करेंगे तो 20 x होगा. next x के साथ 10 को multiply करेंगे तो 10 x होगा. तो इन दोनों को हम add करेंगे. तो कितना मिलेगा? 30 x. तो ऐसे भी कर सकते है. अगर हम चाहें तो इन दोनों को bracket की काम हमें पहले करना पड़ेगा तो इसलिए हम इन दोनों को याद करेंगे 30 होगा 30 की साथ x multiply करेंगे तो 30 x होगा फाइनली x का भेलो हम निकाल लेंगे इससे तो 30,000 divided by 30 तो इससे यह 30 कट जाएगा तो वन टाइम होगा और यह जो 3 0 है इसको हम इसकी बार में लगा देंगे तो x का भेलो कितना आएगा 1000 आएगा मतलब the number of point in its its Departation equal to x 20 Pasa का coin कopolitना मिलेगा 1000 मिलेगा और 10 Pasa का coin क höhervyण थाओजन मिलेगा तो यह दोणों किया है equal according to question यह दोन基本 है तो 1000 $ equal to 1000 होगा ही होगा तो answer क्या है अंसार हम लिख सकते हैं एह piggy bank contains only 50 PESA coins and 25 PESA coins तो यह piggy bank है, piggy bank में क्या दिया है? 25 PESA का coin मिलेगा हमें and 50 PESA का coin मिलेगा तो बात में क्या दिया है? There are 4 times as many 50 PESA coin as there are 25 PESA coin मतलब 25 PESA coin जो भी होगा माल लो X है तो 50 पैसा का कोईन कितना मिलेगा 4X मिलेगा तो if all the money is the piggy bank added up to 1080 रुपेज find the number of 50 पैसा कोईन in it तो अगर हम इन दोनों को add करेंगे तो add करने के बाद X plus 4X जब करेंगे तो इसका total भी लो कितना आएगा 1,080 आएगा मतलब यह जो 4X है 4X किसका है 4X है 50 पैसा का, so 50 into 4X करना परेगा X किसका है, X 25 का है, so 25 into X करना परेगा तो plus करके हमें यह जो 1,080 करना परेगा तभी इसका answer आजाएगा ले the number of 25 पैसा कोईन इक्वेल तो X हम कंसिडर करेंगे and the number of 50 पैसा कोईन इक्वेल तो हम 4X कंसिडर करेंगे क्योंकि question में दिया है, जो piggy bank है, piggy bank में 25 पैसा का coin and 50 पैसा का coin दोनों मिला के कितना है इक्वेल तो जब हम इसको count करेंगे, 1080 मिलेगा तो यह जो 25 पैसा है, इसको जो हम X कंसिडर करेंगे इसको 4X कंसिडर करना परेगा क्योंकि 50 पैसा coin, 25 पैसा coin से 4X ताइम ज्यादा है तो यह होगे इसका पहला step, next हम क्या करेंगे we know that, लिखेंगे we know that, we know that, rupees 1080 equal to हम क्या करेंगे इसको पैसे में गंभाट करेंगे, क्योंकि यह दुनों पैसे में है तो इसलिए 1080 into 100, इधर हम पैसे लिख सकते है इन दोनों को जब हम multiply करेंगे, total value कितना आएगा 1080, इसकी बात में हम यह 20 लगाएँगे तो equal value होगा, multiplication, equal value मिलेगा according to question, question की according क्या दिया है इन दोनों को जब हम add करेंगे, मतलब x plus 4x तो इन दोनों को जब हम add करेंगे, तो कितना भिलो आएगा, यह भिलो, यह पैसा आएगा 1080, 00, आएगा लेकिन x किसका है, 25 का है, तो 25x होगा next 4x किसका है, 50 का है, तो 50 होगा तो अभी हम क्या करेंगे, अभी इसका solve करेंगे, तो इसका answer निकल के आ जाएगा तो यह 25x होगा, इसको जब solve करेंगे तो क्या होगा, 200x होगा 200x and 25x, इक्वेल तो क्या मिलेगा, 10800, 00, तो इसका total value दोनों को साम करेंगे तो 225x होगा, इक्वेल तो 10800, 00 होगा अभी हम x का value find करेंगे, x का value जब find करेंगे, तो इसका result एक निकल के आएगा 225, अभी 225 से हम इस value को divide करेंगे, जब भी इसको हम divide करेंगे, तो इसका total value आएगा 480, मतलब हमें x का value मिलेगा 480, question में हमें 50 पेसा का coin कितना है, उसको find करने के लिए दिया है तो हम क्या करेंगे, therefore the number of 50 पेसा coins, coins equal to 4x तो 4, अभी हम x का value put करेंगे, 4 into x का value हमें क्या मिला, 480 मिला तो इन दुन्हों को जब हम multiply करेंगे, तो एक value मिलेगा वह value है, 1920, यह बनेगा इसका answer तो x का value मिलेगा यह, और 4x का value मिलेगा यह मिलेगा यह, जुआ यह, जुआ यह, जुआ है